हाई गाईज गुड इवनिंग और कैसे हो आप सब लोग और अभी आप लोग सोच रहे होगे कि मैं इतना हैवी मेकप किये हुए क्यों हूं सो मैंने बहुत टाइम के बाद मैंने एक मेकप वीडियो शूट किया है विकाज मेरे थोड़ा स्केन अभी ठीक नहीं चल रहा था मुझे एलर्जी हो रखी इस वज़े से बोड़ी एलर्जी थी तो जो की वो एलर्जी मेरे फेस पे भी होती थी इस वज़े से तो मुझे बहुत लोग अभी देखते होंगे तो मैंने आज मेकप लोग क्रिएट किया और यह मेकप लोग इस तरह का मतलब मैंने चैनल के पहले कभी क्रिएट महीं किया है उसली मेरे मेकप लोग जो सिंपल ही होते थे कभी पिंक रहते थे तो आज मैंने थोड़ा ग्री ट्राइब अपने आखों पर आए होप अपनों को अच्छी अभी लग रही होगी और अभी मैंने मेकप में मैं जस्ट अभी 3 हुई हूं अभी शाम के पौने 5 हो रहे हैं और मैं शायद तीन बज़े से पहले बैठी थी टाइम इसलिए मुझे इतना लग गया विनी है विनी जाग रह तो यही होता है आप सोच रहे होगे मैं क्या बता रही हूं और अब मैंने सोचा चलू मैं एक व्लॉग शूट कर लेती हूं आप लोगों को बता देती हूं यार मैंने मेकप लोग उन्हें नहीं देखा देख लीजेगा थोड़ा एहसान कर दीजेगा और शाम हो गई है द एक चीवी देखती रही वो तब तक मैं जैसे तैसे बना ली अब जा रही हूं रात का डिनर बनाने के लिए विकार तो फैर में लंच पे शचीन नहीं आये थे तब तक पक्ती रहेगी तो फिर मैं आगे अपना मेकप क्लीन कर लूँगी उस दिन मैं बता रही थी आपको मैं सीटा फल बनाने वाली थी बट उस दिन मैं सीटा फल नहीं बना पाई बिकूस फिर मैंने शाम को हम लोगों ने ब्रेड ओमलेट खा लिया था इस वज़े से त भाईयों और बहनों पेश है हमारा सीटा फल और अब मैं इसको काट रही हूँ और आप देखो मैं इस तरह से काट रही हूँ बट इसको काटने में ही मुझे कितना जोर लगाना पड़ रहा है और यह बहुत टाइट भी कट रहा है मुझे बहुत ध्यान रखना पड़ रह क्योंकि बहुत टाइम लगा था और ऐसे आपको यह लग रहा होगा कि बहुत जल्दी कट गया नहीं इसको काटने बहुत टाइम लग गया था वह आप ऐसे क्लिप यह देखके यह आप समझ सकते हो कि कमारी किसे कट रहा है और मेरे हाबको हाथ पर कुछ पॉट्स दिख रहे होंगे यह पॉट्स एक्टिली मुझे जो होई थी ना इचिंग उढाव इसको इतना मतलब इचिंग होथी थी कि मैं कंट्रोल नहीं कर पाती थी उसके स्पॉर्स नें खुजली लेती थी ना बट अब ये ठीक होगा है डॉक्टर ने दबाई दी थी थी ना तो उनको लगा रही हूं इसलिए अब फेड हो रहा है और हमारा ये सीता फल भी कट गया है इसके जो सीट्स है ना इनको मैं साइड में कर रही हूं और फास्ट फॉवरड में तो बिल्कुल भी यह नहीं लग रहा होगा आप लोगों को पर इसको काटने में कोई दिक्कत हुई होगी बहुत जादा दिक्कत हुई थी तो बड़ी महनत के बाद मेरा जो सीता फल है वह पूरा कट गया है और सीता फल को कद्दू भी बोलते हैं वैसे मैं कद्दू ही बोलती हूं पर मतलब बच्पन में मैं कॉलोनी में रहती थी मतलब मेरे पापा जो है वो पुलिस में है आप तो खेब रेटायाइड हो गए तो उस ताइम पे जो पुलिस पॉर्टर्स होते हैं मैं वहां रहती थी और वहां पर मेरी एक चाइल्डूट फ्रेंग थी उसका नाम है प्रियं से आइटी मुझे इतना याद नहीं है और आंटी बोली कि मैं अब जा रही हूं थोड़ी देर बाद और मुझे ना खाना बनाना है कद्दू रखा है मुझे कद्दू बनाना है तो अब मैं थोड़ा अच्छा इंप्रेशन बनाने के लिए क्योंकि उस टाइम पर हम लोग चीतू मिलके कद्दू बना लेंगे अंटी कह रही है बना ले ना बिगाड तो नहीं देख लेंगे और आप भी बनाया है तो मैं गई जीतू के घर तो मुझे काद लीए कोई बहाँ आनके मैं चली गरियो मैं लिए हैंक कि मद्लो बना लेते हैं के अंटी ना खुषि बना लासे आप बुदिन काटलि से जैसे नौल में बनाते आं प्याज डू मासाले ऽूच्छ अब इतिना सब कुछ डाल देगे वाद हम लोगों ने क्या किया उसमें दो ग्लास बार के पानी डाल दिया वहला जितना कदू था हम लोगों को लगा जैसे आलू मटर आलू टमाड़ बनते हैं अब ऐसे ही बनता है अब उसमें सब कुछ मसाला पग गया कदू डाल दिया और उसके बाद हमने का अब इसको एक काम कर रहे है दो ग्लासे सब पानी डाल दे रहा तो याराम से पक जाएगा कदू का बतानी क्या वन गया और आंटी आई आई आंटी बोली ऐ बेला ने पवार दीन हाई सब कदू आइसे आंटी बोली हो इतनी हसी आई हमने कहां आणडी स्वारी अटी आपनी डलता है तो वो लाइफ में मेरे साथ पहली बार ऐसा हुआ था है कि मुझे पता नहीं डलता है या नहीं डलता है यो दर बताया गया ना मुझे पता ना जीतू को पता आप लोग ने डाल दिया और वो कद्दू की पूरी ऐसी की पैसी हो गई तब से मतलब मेरे माइंड में मैं कुछ भी भूल सकती हूं पर मैं यह नहीं कभी उस टाइम के बाद से भूली कि कद्दू में पानी नहीं डलता बग्де आप लोग को एक चीज और बतानी है को इसलिक दो तरीके से बंता एं एक नीठा वाला byनता है और वो घुटा वी बनता है तो मैं इसको नौर्मल ही बना रहे हूं जैसे में बाक्य सब्सी बनाती हो उसी तबर को बना रहे हूं और कद्दू रायता बहि इसoss with the more law से मुझे एलर्जी होती है खटी चीजों से मुझे एलर्जी होती है इसमें खटाई डालो तो इसका टेस्ट और अच्छा होता है बना लेती हूं आपको पकाती नहीं हूं तद्द को पकाती हूं कि हम सबाएं इसमें मैमने ओइल डूल दिया है और मेथी डाने डूल दिए और मेथी डाने से थो ठोड़ा उसका सवाद भी अच्छा आ जाता है और उसक की बाद मैँने जीरा डाल दिया था प्यास और मिर्च कट रकी थी अद्रक कस रखा था तह मैंने और हींग भी डाल दी मैंने, तो वो सब भी मैं इसमें डाल दूँगी, ये जब गर्म हो जाएगा, पक जाएगा, ये जो जीरा बगेरा है, इसका फ्लेवर आ जाएगा ओयल में, उसके बाद मैं थोड़ी देर बाद इसमें अनियन बगेरा सब कुछ डाल दूँगी, तो ये उसको मैं इसमें डाल दूँगी, और इसको काटने के बाद तो मुझे ऐसे लग रहा था, मैंने कोई जंग चीत लिया, तो जो सीता फल है, मैं बहुत सादा सिंपल तरीके से बना रही हूँ, जैसे बनाती हूँ, मैंने आपको जैसे बताया कि मैं इसमें कुछ खटाई बनाuchen तो वो सचेन इतना पसंद नहीं करेंगे, इसलिए मैंने इसको नॉरमल ही बनाया, बट इसमें न ये जो सीता फल है, ये मीठा वाला ही था, कुछ मीठा आता है, तो वैसे यह ता, तो इसमें मीठा पन था था, भोड़ा सा, और सारे ठोड़े ठोड़े मसाले डाल द कि क्या बोलते सॉफ्ट वाला वो सीता फल यहां मिलता है या नहीं मिलता क्योंकि मैं अभी दूसरी बार यह लेके आई हूं तो मुझे ऐसा यह टाइट हार्ड ही मिला है मैंने देखा कई जगे आसपा सबसी मंडी भी है वहां पर भी जाके देखा पर मुझे तो नहीं मिला तो मजबूरन मुझे यही लाना पड़ा अब देखो मिलता है तभी मुझे यह लाने की इक्षा नहीं होती है घर पे ना कि सबसे ज़्यादा दिक्कत मुझे होती है इसको काटने की बाकी सबजी बनाना इतना डिफिकल्ट नहीं है ऐसे सब मसाले साले डालो जिस तरह से मै मारा बन किया इसके उपर मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दीती तो उससे इसका स्वाथ जो है ना वो थोड़ा मुझे अच्छा आ गया था और उसके बाद मैंने पूरियां बनाई आपको फोन करो तो आप बोलते हो तो बैटे हैं कुछ निकल रहा है तो थोड़ी सी कुछ पूरियां है वो मैं यहां पर वो भी निकाल लूँगी तो मैं वो भी दिखा देती हूं आप लोगों को और मैं सचिन से भी बाते करती जा रही थी यहां पर रहे हैं पूरियां जो हैं सचेन आगर अंदर में देंसी रहे हैं यहां पटी देप को खुरकुरी पूरी पर तरन है इसवी मैं उनके लिए कुर्कुरी ट्रिस्पी टाइब की पूरी बना के वो उनको उची लखती हैं तो एक दो पूरी और गही हैं बास पिर हम लोग जाके दिनर करेंगे कद्दू भी पूरी तो फ्रेंड्स कल जो है मैंने कोई व्लॉग शूट नहीं किया था दिनर करने के बाद obviously husband आये हैं तो उनको ही time देंगे और उनको ज्यादा पसंद नहीं है मेरे व्लॉग में आना इसलिए वो मेरे व्लॉग में बहुत कम आते हैं by chance कभी मैं ही जोर जबर्दस्ती करके उने दिखा दूँ otherwise अगर उनको पता है कि मैं वीडियो शूट कर रही है तो वो आरे तेडे मूँ बनाने लगते हैं कि मैं जान बुझ के फिर मैं खुदी वीडियो शूट नहीं करूंगी तो वो उनकी choice है बट कोई ने और अभी time जो है वो हो रहा है पौने बारा और थोड़ी देर में मैं जाओंगी अपनी नन्नी परी अपनी कली को स्कूल से लेने आज इसको स्कूल भेजाना तो आज घर पे ही एक स्टोरी बुक घर पे ही छूट गई जब उसको लेने जाओंगी तो मैं वो स्टोरी बुक लेके जाओंगी तो वो फिर बढ़ा दो बट मैं आज ले जाना भूल गई कोई नहीं और सुबह मैंने breakfast में बनाये था पराठा बनाये था उसके लिए भी बनाये था तो वो लेके चली गई और सचिन के लिए भी बनाये था तो सचिन भी लेके चले गई पराठा और आलू शिमला मिर्च की सब्जी वैसे हम बोलते हैं शिमला की आलू अगर ऐसे बताना हो तो शिमला की आलू अना ऐसे सो वो भी लेके चले गए और अब मैं टाइम काट रही हूँ और आज फिर से मैंने हैर वाश किया है पर जिस दिन हैर वाश कर लो ना तो उस दिन थोड़ा ज़्यादा फ्रेश फील होता है तो जिस दिन मैं हैर वाश करती हूँ ना तो पुझे बहुत फ्रेश फील होता है और क्या है और तो अभी कुछ है नहीं है देखो आगे क्या करते हैं और अभी ना शाम का टाइम हुए, शाम को हमने स्वेगी से घर के पास में एक रेस्टरॉन है, वहां से कुछ आईटम ओडर किया था, हमने चिली पराठा ओडर किया था, और हमने राज कचोड़ी ओडर की थी, तो बट हुआ गया, जो चिली पराठा हमने मगा या था, इसमें इनकी quantity इन्होंने बहुत कम की इसे पहले भी मंगाया है बट वो पूरा उपर तक भर के आता था और ये इसमें कोई भी टेव वगेरा ये मतलब शील्ड पैक नहीं था और राज कचोरी में आप देख लो उन्होंने क्या भेजा ये एक कचोरी और उसके संग में एक च में पापा को को बोल दो बाई अराम से जाना अराम से जाना कम सून चलो अंदर सो फ्रेंड्स कैसे हो और दफैर में मैंने कोई व्लॉग शूट नहीं किया विकेस मैं आज दफैर में सो गई थी और फिर शाम को सट इन घर आ गए थे हुआ ये आज उनकी नाइट ड्यूटी है सो इस दे वो शाम को जल्दी आ गए थे अब वो नाइट ड्यूटी पे चले गए हैं और अब मैं पश्टा रही हूं मैं दिन में क्यों सो गई अब मैं दिन में सो गई ना अब मुझे रात में नीद नहीं आईगी मुझे रात में नीद नहीं आईग लिए या तीवी दिखती रही तब देखते हैं क्या होता है और ब्मिक कुछुम् से खेल रही है और विनी बलून से खेल रही है उनके पापा ने बलून विनी को लाके दे दिया था और उस पर मारकर से विनी ने ड्रॉइंग बना ली है और अब खेल रही है और अब मैं व्लॉग को कर रही हूं यहीं पर और पीछे भी ने की टी शिर्ट है और मिलती हूं आप लोगों से अपने ले लो बिदी ले लो मिलती हूं आप लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक इंजॉई कीजिए खुश रहिए और भारत माता की जैप